Hello students, welcome to ATP star Kota. तो देखिए बच्चों, आज का वीडियो jee main 2023 April attempt में जो भी स्टूडेंट मचाना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है। इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको थोड़ा सा बता देता हूं क्या-क्या हम कवर करने वाले हैं बच्चों। जो आपका jee main जनवरी Attempt हुआ उसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस बच्चों हम करने वाले हैं। जैसे आप सुंदर सुंदर सी प्यारी प्यारी सी स्लाइड्स जो वो यहाँ पे देख रहे हैं, देख पा रहे हो। इसके अलावा आपका April Attempt जो है उसके लिए आपको कौन से चैप्टर्स जो उन पे ज्यादा फो-, फोकस करना है, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से, मॉक टेस्ट कितने देने हैं, स्टडी मटेरियल कौन सा फॉलो करना है, इन सारी चीजों के बारे में बच्चों हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना, काफी इनपुट्स आपको यहां से बच्चों मिलने वाले हैं। और अगेन सबसे पहली चीज, अ, आपको ये पूरे स्क्रीनशॉट बच्चों, सारी ये जो स्लाइड्स हैं उनके स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि पूरी की पूरी पीडीएफ बच्चों आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, atp star का ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया बच्चों डिस्क्रिप्शन में, जल्द से जल्द उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे ये भी मिल जाएगी और भी बहुत अमेजिंग स्टडी मटेरियल आपको वहां पे मिलने वाला है। तो चलिए यार स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों जो जरूरी है वो है आपके लिए जानना कि आपका टारगेट स्कोर क्या है। स्कोर इन द सेंस आप कितना परसेंटाइल जो वो स्कोर करना चाहते हो, क्योंकि, अ, एक्चुअल में क्या है कि अगर मान लो कि पेपर डिफिकल्ट है तो कम मार्क्स में भी आपकी अच्छी परसेंटाइल आ सकती है, अगर थोड़ा सा इजी लेवल का है तो ज्यादा मार्क्स पे भी कम परसेंटाइल आपकी आ सकती है। तो आप परसेंटाइल वाइज अपना स्कोर जो है बच्चों, ड्रीम स्कोर क्या है वो आप यहाँ पे पहले आपके माइंड में सेट कीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप कितना स्कोर जो है वो टारगेट कर रहे हो, आपका jee main जनवरी Attempt में कितना बना था और अब आप कितना इंप्रूवमेंट जो वो इसके अंदर करना चाहते हो, ये जरूर मेरे को कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। चलिए इसके बारे में, अ, बात करते हैं। अ, पहली चीज की सबसे ज्यादा जो बच्चों को यहाँ पे इस टाइम पे जरूरत होती है, जो सबसे ज्यादा बच्चे जिस चीज के लिए उत्सुक रहते हैं वो होता है कि सर मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर्स बता दीजिए, मेरा Maths इतना अच्छा नहीं है बट फिर भी मैं चाहता हूं कि मेरे को मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर्स पता लग जाए तो मैं कुछ अच्छा स्कोर कर पाऊं, बाकी मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री में संभाल लूंगा। तो बिल्कुल बच्चों मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर्स पे मैं आने वाला हूं, सारा डिटेल्ड एनालिसिस जो आपको दिखाने वाला हूं। इसके बाद अगली चीज आती है कि मटेरियल सर कौन सा, क्योंकि सबसे ज्यादा बच्चा इस टाइम पे इसी चीज में फंसता है। हो सकता है कि वो किसी एक पर्टिकुलर चैप्टर के 100-200 सवाल सोल्व कर ले बट दूसरे चैप्टर के क्वेश्चन सोल्व ही नहीं कर पाए, उसको टाइम ही ना मिले। या फिर अगर मान लो कि वो 100 क्वेश्चन सोल्व कर रहा है तो उसमें पता चलेगी वो सेम ही कैटेगरी के सेम ही कॉन्सेप्ट के बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व कर लिए बट एक्चुअल में जिन कॉन्सेप्ट से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनकी ज्यादा प्रैक्टिस ही नहीं हुई। तो यार आपको देखो मटेरियल अब बहुत सारा मार्केट में, बट ऐसा नहीं कि आपको सारे मटेरियल के पीछे दौड़ना है। आपको सिंपली क्या करना है, एक तो अभी जो jee main 2023 का जनवरी Attempt हुआ है इसके आप पूरे पीवाईक्यू सोल्व कीजिए। इसके अलावा लास्ट के एक साल के आप और मान लीजिए, क्योंकि इतने टाइम में बच्चों इतना ही मटेरियल जो वो आप सोल्व कर पाओगे। इसके अलावा आरबीसी बैच के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं यार, जिनको आइडिया नहीं है। ये पर्टिकुलर बैच बच्चों jee advanced 2023 के लिए भी है और jee main के सेकंड Attempt के लिए भी है। तो इस वाले पर्टिकुलर बैच में तो हम जो सीपीपी और डीपीपी देते हैं उसके अलावा आपको कुछ भी और करने की जरूरत नहीं है। पीवाईक्यूज भी आपको बहुत ज्यादा नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि इन्हीं में हम सेलेक्टेड पीवाईक्यू जो है वो इसी बैच की सीपीपी और डीपीपी जो है उसमें रखते हैं। तो इनकी अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो उसके अलावा आपको और मटेरियल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। बहुत सफिशिएंट मटेरियल है और ये पर्टिकुलर बैच आप सबको पता होगा कोटा क्लासरूम में भी चल रहा है और यही सेम बैच बच्चों ऑनलाइन भी चलने वाला है। आ, तो आप इस बैच का हिस्सा बन सकते हो। बहुत ही जबरदस्त इंप्रूवमेंट, जबरदस्त स्कोर आप जो वो इस बैच के थ्रू कर सकते हो। चलिए अगली बात कर लेते हैं। एक बार मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर्स जो बच्चों आपके उस पर आ जाते हैं सबसे पहले। तो यार यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यही एनालिसिस बच्चों मैं आपको शिफ्ट वाइज भी बताने वाला हूं कि कौन सी शिफ्ट में पर्टिकुलर चैप्टर से कितने क्वेश्चन जो पूछे गए हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे डिफिकल्टी लेवल की बच्चों साथ साथ में बात कर रहा हूं कि एक पर्टिकुलर चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए और उन क्वेश्चंस में से ऑन एन एवरेज कितने क्वेश्चन जो डिफिकल्ट थे, कितने मीडियम लेवल के थे और कितने इजी लेवल के क्वेश्चन जो थे। तो यार यहाँ पे सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर सामने निकल के आ रहा है वो आता है थ्री डी। थ्री डी से बच्चों टोटल आप सभी को पता होगी 12 शिफ्ट में jee main के पेपर हुए हैं और उन 12 शिफ्ट में मिला के बच्चों टोटल 35 क्वेश्चन थ्री डी से पूछे गए, जो कि बहुत ही ह्यूज नंबर है। यानी कि तीन क्वेश्चन बच्चों हर एक शिफ्ट में एक पर्टिकुलर चैप्टर से पूछे जाना बहुत बड़ी बात होती है। अब इसमें भी अगर आप देखोगे तो ऐसा नहीं कि डिफिकल्ट क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, डिफिकल्ट क्वेश्चन बेटा चार ही पूछे गए हैं। इजी लेवल के मतलब क्या है कि डायरेक्टली जैसे आपको दो स्क्यू लाइंस दे रखी हैं, उनके बीच की डिस्टेंस आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बतानी, इसी टाइप के इजी लेवल के भी क्वेश्चन थे और मीडियम लेवल के भी 19 क्वेश्चंस थे। इसके अलावा जैसे बाइनोमियल थ्योरम आप देख पा रहे हो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इन केस अगर मान लो कि जैसे आ, कोई बच्चा है जिसको आ, कुछ मान लो कि पूरा स्कोर करना है या लाइक ऐसा मान सकते हैं 80 प्लस स्कोर करना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि यार उसको तो सारे ही चैप्टर करने पड़ेंगे। बट अगर मान लो कि कोई बच्चा ऐसा सोचता है कि सर मेरे को ऐसा हो जाए कि मेरे 10 क्वेश्चन जो वो मैं सही कर पाऊं, 10 क्वेश्चन जितने चैप्टर आप बता दीजिए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे 3 क्वेश्चन, यहाँ पे 2.5 क्वेश्चन पर shift on average, matrix and determinant से 2.5, वेक्टर से एग्जैक्टली आपके पास में 2 क्वेश्चन जो है वो। तो अगर आप मान लो कि यहाँ पे इन 5 चैप्टर्स को, अगर मान लो मैं स्टार्टिंग के 5 चैप्टर बच्चों डेफिनेट इंटीग्रेशन तक पकड़ लेता हूं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो 3 5 7 9 2 11, यानी कि लगभग 11 से 12 क्वेश्चन इन सिर्फ और सिर्फ 5 चैप्टर से आने वाले हैं। हम पूरे साल बच्चों ऐसे चैप्टर्स में लगातार फंसे रहते हैं जिनसे क्वेश्चन बहुत कम आता है या फिर डिफिकल्ट लेवल का पूछा जाता है।
तो उसके बजाय आप अगर मान लो कि इन चैप्टर्स में अपना ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करते हो तो वो बच्चों उस चैप्टर का आरओआई जो है वो बहुत ज्यादा निकलने वाला है। इसके अलावा जैसे मैथमेटिकल रीजनिंग तो ऑब्वियसली बात आपको करना ही, जैसे यहाँ पे दिख भी रहा है, इसमें टेन क्वेश्चंस है, यानी आप ऐसा मान सकते हो हर एक शिफ्ट में बच्चों एक क्वेश्चन जो वो इस पर्टिकुलर चैप्टर से पूछा गया है। एंड डिफिकल्टी लेवल अगेन आप सबका देख सकते हो, एक एक बताने का कोई पॉइंट नहीं है, पीडीएफ तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है टेलीग्राम उस पर मिल ही जाएगी। चलिए अगली, ये भी अगेन सेम चीज है जो बाकी के रिमेनिंग टोटल 32 चैप्टर्स मैंने यहाँ पे लिए हैं, इसमें से हाइट एंड डिस्टेंस यार किसी भी शिफ्ट में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल हालांकि हट भी गया था बट इससे भी कोई क्वेश्चन नहीं है। सेट से टोटल एक क्वेश्चन पूछा गया, हाइपरबोला से कुछ है। तो ये जो चैप्टर्स बच्चों मैंने यहाँ पे आपके लिए लिए हैं ये सारे हाई वेटेज वाले चैप्टर्स है, प्रायोरिटी वाइज सारे चैप्टर्स आप देखोगे कि जैसे जैसे आप नीचे जाते जा रहे हो तो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो वो कम होते जा रहे हैं। तो आपका जितना भी टारगेट स्कोर है उसके लिए आप देखिए कि आपको कितने क्वेश्चंस एग्जाम में सही करने और उसके अकॉर्डिंग उन, उन चैप्टर्स की बच्चों आप प्रिपरेशन जो वो कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम ओवरऑल बच्चों बात करें, ओवरऑल अगर हम सेक्शन वाइज बात करें तो वेक्टर और थ्री डी इन दोनों से मिला के टोटल 59 क्वेश्चंस, 59 क्वेश्चंस इन 12 शिफ्ट्स, यानी कि 5 क्वेश्चंस पर शिफ्ट ऑन एवरेज आप बच्चों मान सकते हो, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है, किसी भी दो चैप्टर से मिला के एक बहुत बड़ा नंबर है। और जबकि वेक्टर और थ्री डी तो ऐसा है कि यार इसमें आप दो चैप्टर भी नहीं मान सकते, है ना, क्योंकि अगर वेक्टर की आपको अच्छी नॉलेज है तो आप थ्री डी में बहुत अच्छा कर सकते हो। तो यहाँ पे ये आप वेटेज देख सकते हो, इंटीग्रल कैलकुलस से काफी पूछे गए। आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि एल्जेब्रा में जैसे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस दिख रहे होंगे, ये टोटल 360 जो क्वेश्चंस है उनमें से बच्चों मिला के सारी शिफ्ट के मिला के क्वेश्चंस है jee main 2023 के। तो एल्जेब्रा में एक्चुअली क्या है कि नंबर ऑफ चैप्टर्स जो वो काफी ज्यादा आ जाते हैं, जैसे क्वाड्रेटिक हो गया, कॉम्प्लेक्स हो गया, sequence and series, PNC, probability, matrix and determinant, mathematical reasoning, statistics, तो इस तरीके से काफी सारे चैप्टर्स मिलके इतने हो जाते हैं, इसलिए आपको यहाँ पे नंबर जो वो थोड़ा बड़ा नंबर बच्चों नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि यहाँ पे भी वेटेज जो वो आपको क्लियरली नजर आ रहा होगा 42% एल्जेब्रा वाला पार्ट, बट अगेन जैसा कि मैंने आपको बोला कि वहां पे नंबर ऑफ चैप्टर्स ज्यादा है, बट आप सबसे ज्यादा अगर मेरे से पूछोगे, पर्सनली अगर मेरे से पूछोगे कि आरओआई सर किन चैप्टर्स का ज्यादा है, तो मैं बोलूंगा बेटा वेक्टर थ्री डी का है। आप इसके अंदर मैथमेटिकल रीजनिंग ले लीजिए, एल्जेब्रा के अंदर, एल्जेब्रा के अंदर आप बाइनोमियल थ्योरम ले लीजिए, तो मेरे अकॉर्डिंग इन चैप्टर्स का आरओआई जो सबसे ज्यादा है। चलिए यार मैं थोड़ा सा आपको शिफ्ट वाइज एनालिसिस जो वो भी दिखा देता हूं, ताकि आपको कहीं ऐसा ना लगे कि सर पांच क्वेश्चन हो सकता है कि थ्री डी से एक ही शिफ्ट में पूछ लिए गए हो, फिर दूसरी शिफ्ट में हो सकता है सर उससे एक भी सवाल ना आए हो। तो बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप यहाँ पे सारी की सारी शिफ्ट यार आपको नजर आ रही होंगी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसे आप देख पा रहे हो सिर्फ एक शिफ्ट ऐसी थी जब क्वाड्रेटिक का सवाल जो नहीं पूछा गया, यानी क्लियरली आपको नजर आ रहा, आप खुद देख सकते हो, आपको किस, किसी को और को आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप यहां से खुद एनालाइज कर सकते हो कि भाई ये कैसा चैप्टर से हर शिफ्ट में सवाल आता है, ये सीक्वेंस एंड सीरीज ऐसा चैप्टर जिसे हर, हर एक शिफ्ट में सवाल पूछा गया, कुछ कुछ शिफ्ट ऐसी भी जिनमें दो तीन सवाल भी पूछे गए हैं। सिमिलर वे में बाइनोमियल थ्योरम है। तो ये यहाँ पे आप बच्चों सारे चैप्टर्स की जो लिस्ट है वो देख सकते हो। यहीं पे आपको मैं वेक्टर और थ्री की जो बात कर रहा था, तो यार ये पर्टिकुलर दो चैप्टर में ऐसी आपको और ऊपर मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट भी आपको नजर आ रहा है, कोई सिंगल शिफ्ट ऐसी नहीं है जिसमें सवाल नहीं पूछेगा। और वेक्टर थ्री में तो हद ही है, मतलब दो सवाल थ्री में हद है, तीन सवाल हर एक शिफ्ट में पूछे गए। यानी ऐसा नहीं कि बाय द वे किसी शिफ्ट में पांच छह सवाल पूछ लिए और फिर आए, नहीं बच्चों, सारी शिफ्ट में इनसे क्वेश्चन जो पूछे गए। तो यार ये चैप्टर्स आपकी प्रायोरिटी लिस्ट जो उस पर जरूर होने चाहिए। एंड अगेन ये रिमेनिंग चैप्टर्स है। आप यहाँ पे देख रहे हो कि कुछ कुछ खाली जगह जो है, जैसे इलिप्स से कम शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, हाइपरबोला से कम शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस तरीके से आप ये जैसे यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन आपको हर एक शिफ्ट में नजर आ रहा है, सिमिलर वे में ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो ऐसा नहीं है कि एक ही शिफ्ट में बहुत सारे पूछ लिए और फिर नहीं पूछे, बिल्कुल बच्चों यहाँ पे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन। अब अगर आप इसमें भी चाहते हो कि सर चैप्टर्स के अंदर हमें बता दो कि कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, तो यार वो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि क्या आपको एक ऐसा वीडियो चाहिए, ताकि मैं जरूर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो भी बच्चों आपके लिए जरूर लेके आने वाला हूं। चलिए ये यहीं पे मैंने ग्राफ के थ्रू आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश की है कि अगर हम डिफिकल्टी लेवल की यार अगर हम बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि पूरा आप जैसे मैथ्स के पेपर बोलते हैं ना कि डिफिकल्ट आ रहे हैं, डिफिकल्ट है, नो डाउट डिफिकल्ट आ रहे हैं, बट अगर मान लो कि ऑन एन एवरेज बच्चों हम अगर डिफिकल्टी लेवल की बात करें तो 20% क्वेश्चंस जो है वो डिफिकल्ट आते हैं। यानी एक पर्टिकुलर मान लो कि शिफ्ट में 30 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 30 में से 6 क्वेश्चन के आसपास लगभग डिफिकल्ट है, बट वहीं इतने 6 या 7 क्वेश्चन बच्चों इजी लेवल के भी पूछे जा रहे हैं। और बाकी का जो पेपर है 60% जो पेपर है बच्चों आपके पास में, यानी कि लगभग आप ऐसा मान सकते हो 16-17 क्वेश्चंस वो आपके मीडियम लेवल के जो बच्चों पूछे जा रहे हैं। यानी कोई चैप्टर जो है वो आपको थोड़ा अगर आप इन डेप्थ में उसको कर लेते हो तो उसका क्वेश्चन जो बच्चों जरूर आप सही कर पाओगे। तो ये आई थिंक मैंने आपको मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर्स और सारे चैप्टर्स का अच्छे से पूरा का पूरा एनालिसिस बच्चों आपको बता दिया। पीडीएफ आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना। अगली चीज आती है मॉक टेस्ट, कि सर हमें मॉक टेस्ट जो वो कितने देने चाहिए और क्या जो अपना जितना सिलेबस हो चुका उतने का ही मॉक टेस्ट है? तो नहीं बच्चों, मॉक टेस्ट यार आप ऐसा मान सकते हो अभी के लिए हर एक वीक में आप एक मॉक टेस्ट जरूर दें, क्योंकि मॉक टेस्ट से ही एक्चुअल में आपको आपकी सिचुएशन पता लग पाएगी, वहीं से आपको पता लग पाएगा कि कहां पे आप बहुत सारी मिस्टेक्स जो वो कर रहे हो, कहां पे कैसे उनको रेक्टिफाई जो वो आप कर सकते हो। तो मॉक टेस्ट आप जरूर दें एंड अगेन लिमिटेड सिलेबस का ना दे, मॉक टेस्ट आप फुल सिलेबस का दे, चाहे आपने 30% सिलेबस कंप्लीट कर रखा है या 40 कर रखा, बट जब तक आप कंप्लीट सिलेबस का मॉक टेस्ट नहीं दोगे तब तक बच्चों फील नहीं आएगी। और ऐसा भी नहीं कि आप सिर्फ और सिर्फ मैथ्स का एक घंटे का मॉक टेस्ट दें, नहीं, आप तीनों सब्जेक्ट का मिला के 3 आवर्स का टेस्ट दें, क्योंकि तभी आपको पता चल पाएगा। क्योंकि एक घंटे में हो सकता है मैथ्स को एक घंटा ही दे रहे हो, बट 3 घंटे में हो सकता है आप सवा घंटा डेढ़ घंटा तक जो वो भी बच्चों मैथ्स को दे रहे हो।
अगली चीज की बात करें यार शॉर्ट नोट्स, ये बच्चों लास्ट में अभी भी मैं बार बार बोलता हूं कि ये लास्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। क्विकली रिवीजन के लिए इससे बेस्ट चीज कोई भी नहीं है। तो शॉर्ट नोट्स आपके खुद के हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स होने चाहिए। कुछ शॉर्ट नोट्स मैंने बना के बच्चों आपको दिए भी थे, वो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे। कुछ मिनी शॉर्ट्स के वीडियो मैंने आपके लिए बनाए हुए थे, तो वहां से आपको एग्जैक्टली आइडिया लग जाएगा कि कौन-कौन से चीजें जो है वो आपको शॉर्ट नोट्स में के अंदर जो वो मेंशन करनी होती है। तो बस यार इन सारी चीजों का ध्यान रखना है। एंड अगेन एक बार फिर से मैं बता देता हूं कि यार कमेंट सेक्शन में अपना टारगेट स्कोर जो है वो जरूर बताना, ताकि आप जब कमेंट करोगे तो वहां पे उसको उस टारगेट को अचीव करने की चाहत आप, आपके अंदर अपने आप ही थोड़ी सी जो वो बढ़ जाएगी। एंड पूरे सेशन की जो पीडीएफ है वो आपको कॉम-, अ, कमेंट सेक्शन में जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके अंदर मिल जाएगी। एंड एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए आरबीसी बैच की थी, इस बैच का हिस्सा आप बन सकते हो। इसका मटेरियल आपको पूरा सोल्व करना है, इसके मॉक टेस्ट आपको पूरे देने हैं, तो ये आपकी एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बच्चों आपके लिए होने वाला है। इसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन जो है उसको बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं फिर जल्द ही नेक्स्ट सेशन में। Bye bye, best of luck.